बाइक को अलो दोस्तों एक बार फिर से आपका है इस नए ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कसरसाई जो कि पुने में है तो दोस्तो कासारसाई डैम है जो कि मैं आ गया हूं तो मुझे पापस हुज़र जाना पड़ेगा तो मैंने सुचा पहले थुड़ा सा इधर आ गया हूं तो इधर एक्स्प्लोर कर लेता हूं तो मैंने पीछे बाइक लगाई हुई है बट अभी मुझे आगे जाना है अभी मुझे उस साइड में जाना है तो मैं पहले सोचा के इधर से चलता हूं उसके बाद बाइक उठा के उस साइड में पहंच जाएंगे अधर गेट लगा हुआ था तो रोड बंद करके रखा है उदर इधर आना साइड एलाउड नहीं है और पैदल तो आई ही सकते हैं तो इधर से में थोड़ा सा दिखाता हूं आपको यह जो नीचे रोड है इस रोड से आया था मैं उस साइड में मैंने बाइक लागाई हु तो इधर से काफी अच्छा व्यू आता है और यहां पर मैंने एक दो क्लिप भी लिए और एक दो फोटो भी लिए जाथा कि आप यह वाला देखें तो यह काफी अच्छा व्यू आ रहा है यहां से यह मॉर्निंग के नैम पर और अच्छा व्यू आएगा बाटे दर जाओ नहीं सकते आगे बाइक से आए थैंक्स को रास्ता ब्लॉग है तो दोस्तों मैं अभी उपर हूं अब आप इस साइड में देखेंगे तो यह खेती बगएरा होती है और यहां पर कुछ किसानों के घर बगएरा भी है नीचे और इस साइड में पूरा पान बना हुआ यह ईडरम बना हुआ पानी कम हे अभी वरसात का मैं नहीं नहीं है इस लिए पानि कम हो गया दोस्तों एक मेरी कंप्डेंट है आपसे आप लोग में बोल नहीं रहा हुँ तो आप मेरा पूरा ब्लॉग नहीं देख रहे हो तो प्रीज पूरा ब्लॉग देखा करो तो अभी पीछे ही सेड़ जाते हैं जो सेधन में के तो सेड़ में कुछ केया करेंगे तो मैं जो हा छूख हूं और έज है इधर बोटिंग वगारा की विवस्ता है बोटिंग बागारा कर सकते हुज सबस्क्राइब किया खरते हैं हुई तो इस हैड में आपको ये रिशॉर्ट बगरा भी मिल जाएंगे तो यहांपर बहुती प्यारी बतर्कती अभी हम बापस आहेंगे ऑपर पहले उद्र चल दे हैं अंधर की साड़ थोड़ा सा और एक्स्वैर करते हैं तो यहां पर दोस्तों आपको रिशॉट बगएरा मिल जाएंगे एक रिशॉट यह है और आगे भी एक रिशॉट है तो दो रिशॉट है यहां पर इसके अंदर भी जाके आप एक्टिविटी बगएरा कर सकते हों में इसके अंदर तो नहीं गया I think 1000 रुपई से स्टार्टि है तो कोई टेंसर नहीं है तो अभी हम इसके अंदर आ गये हैं यहां पर एक रिशॉट मिलेगा आपको I think इदर बार बगएरा भी है तो उदर तो मेरा कुछ है नहीं क्योंकि ऐसे जगह उबर में जाता नहीं है तो अभी हम चलेंगे उदर बोटिंग की दरफ तो हमें करने है बोटिंग तो यहां पर मिलेगा आपको बाला जी बोटिंग क्लब यह अच्छी बोटिंग देते हैं इनकी सर्विस बगएरा ठी है जो किनारे पर हैं उनसे कहीं ज्यादा एरिया इनको मिल जाता है कि यह मिडल में है तो इनको ज्यादा एरिया कवर करने को मिल जाता है तो यह बहुत अच्छा एरिया कवर कर लेते हैं बोटिंग से तो अगर आप जाते हो तो इनका बोटिंग ले सकते हैं तो चली अभी आपको दिखाते हैं बोटिंग एक्सपिरेंस मैंने आपर एक स्पीड बोट ली आप जो ये सामने बोट देख रहे हैं ये स्पीड बोट है और ये सिंगल परसं के लिए है तो एक ये वाली स्पीड बोट थी एक दूसरी है तो हम ले रहे हैं दो लोगों वाली तो इसमें मैं एक भाई के साथ जाओंगा तो हमने अपनी बोट ले ली है और अभी हम निकल रहे हैं कि अ बोट बोट रहे हैं तो दोस्तों आपको वीडियो में इतने इस्टन्ट नहीं देख्या होंगे लेकिन भाइया ने काफी स्टन्ट दिखाएथे हैं और अभी जो हम चलना काफी अच्छी स्पीड में चलना है जो कर आपको इस वीडियो में कम दिखाई दे रही होगे तो ये एक यादगार experience बना दिया है हमारा भाईया में तो दोस्तो इससे पहले में ने लवाथा में बोटिंग की थी बट वहां का इतना अच्छा experience नहीं था मेरा बट यहां का जो experience काफी मज़ेदार experience है मेरा दोस्तो जो कि मैं experience कर रहा हूँ यहां पर दोस्तो आप चला गया है मेरे कैमरे में पानी तो मैं थोड़ा सा कैमरे को सुखाता हूँ और उसके बाद फिर मिलते हैं तो यहां पर बहिया ने एक दो मिनिट के लिए रोका था क्योंकि हमें यह संसेट व्यू लेना था इसलिए और अगर आपको रुकना है तो आप बोल सकते बहिया से यह बहिया रोक देते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है तो यह याद रखें आप अगर रु कुछ ने पकड़ ली है इस्पीड काफी इस्पीड पकड़ लिए तो हमारी बोट की अभी इस्पीड बहुत तेज है काफी तेज इस्पीड में हैं हम तो जैसा कि आप देख सकते हैं कित्री स्पीड है और यह जो सामने बोटिंग देख रहे हैं आप वो ग्रुप के लिए है उसका आइधिंक 200 रुपए चार्ज है या फिर कम होगा मुझे पता नहीं है एक्जेक्ट मुझे याद नहीं है आप जाओगे तो पता कर ले ना बट यहां पर यह बाला जी बोटिंग गलाव है ना तो यहां पर आपको रिजनेबल प्राइस में बोटिंग मिल जाए और यहां पर एक्सपर्ट लोग हैं सब तो आपको जो बोटिंग राइट देंगे काफी अच्छी देंगे आपका एक्सपिरेंस मतलब यादगार रहेगा काफी अच्छी बोटिंग रही मेरी काफी अच्छा एक्सपिरेंस रहा भाया ने अच्छी राइट की थी तो अभी हम बाहर आ गए हैं बोटिंग करके तो यहां पर यह रिशॉर्ट है आई थिंक इसके अनरबार भी है तो दोस्तों इस डेंप पर आपको दो रिशॉर्ट भी मिल जाएंगे एक रिशॉर्ट पीछे था बाला जी बोटिंग क्लब के पास और एक रिशॉर्ट यह है तो यहां पर भी कुछ एक्टिविटी हो नहीं यहां बर तो मैं जाने बाला हूं नहीं अंदर कि अपर मुझे लेट हो रहा है अभी थोड़ा से और एक्स्प्लोर करना है आगे की साइड हुसरे किनके संसेट ह होने बाला है तो दोस्तों संसेट के टैम पर बहुत सारे लोग आ गए हैं अपर कुछ चीजें दोस्तों यहां पर गलत लगती है मज़े जैसे कि जैसे कि सिगरेट की पी रहे हैं और बच्चे भी होते हैं तो उनको हमारे समाज के हिसाब से या पर हमारे भारती कल्चर के से बोचीजें सूट नहीं करते हैं और किसी के लिए तो यह भागिया आप लोग सोतंत भारत के सोतंत नागरेग हो तो कुछ भी करो कोई नहीं रोक रहा आपको तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं संसेट व्यू पूरा तो आप बने रही है या पर मैं आप आपको पूरा संसेट होते हुए दिखाऊंगा इसी वीडियो में और काफी अच्छा व्यूटिफुल व्यू आया है तो आप देखिए इसको तो यह मुमेंट कैप्ट्र करने के लिए मुझे पांच मिनित खड़े होना पड़ा है यहां पर कभी इस तरीके का संसेट नहीं देखा होगा आपने लेकिन आप यहां पर आप लाइब देख रहे हैं आप देखिए सूरज ढलता हुआ आपको दिखाई दे रहा थोड़ा था और बचा है तो यहां पर फाइनली पूरा सूरज ढूप चुका है तो अभी हम यहां से निकलते हैं क्योंकि हमने पूरा संसेट विव ले लिया पूरा कैप्सर कर लिया आप कमेंट करके मुझे जरूर बताओ कि यह विव आपको संसेट विव कैसा लगा और दोस्तों मुझे कमेंट कर के बता दिया करो फीडवेक दिया करो जिससे कि मैं और ब्लोग को इंप्रूव कर सबूँ तो यहां पर यह बतक कुछ अपना खाना भी खा रहें थे और यहां पर कहर रही थे तो काफी अच्छा मूमेंट था यह काफी अच्छा फील हुआ मुझे यहां पर तो दोस्तों मैंने यहां से संसेट का विव ले लिया है और यहां पर बतक भी थी तो कभी एच्छा विव आया यहां से अब यह चलागा सब्सक्राइब तो आप इस साइड में जाएंगे तो इस साइड में भी आपको छोटी मोटी दुकाने बगारे मिल जाएंगे तो कोई दुक्त नहीं है खाने पीने की विवस्ता पूरी है तो आप देख लीजे आप जा सकते हैं एमली के साथ भी जा सकते हैं अच्छा है तो दोस्तों आज के व्लॉग में बस इतना ही मिलेंगे नेक्ष व्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर